Hello friends, welcome to my channel step by step gardening. Friends, आज मैं आप लोगों से dieffenbachia plant के बारे में बात करने वाली हूँ। Dieffenbachia या डम केन भी बोलते हैं इन प्लांट्स को। और आज मैं इस प्लांट की प्रूनिंग करने जा रही थी। एक्चुअली जो मेरा प्लांट था बहुत ही ज़्यादा हेल्दी था, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल था। अगर पॉसिबल होगा तो स्क्रीन पे मैं पिक दूंगी कि समर टाइम में इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी हुई थी, कितना अट्रैक्टिव लुक दे रहा था ये मेरे गार्डन को। लेकिन अब क्या हुआ है, विंटर इसका डॉर्मेंसी पीरियड होता है, विंटर में इसकी ग्रोथ नहीं होती है और अगर हम इसे आउटसाइड छोड़ देते हैं ना तो धीरे धीरे इनकी सारी लीव्स डैमेज होके विंटर की वजह से गल के ख़त्म हो जाती है। तो मेरे प्लांट के साथ भी ऐसा ही हुआ है। देखिए इस तरह से धीरे धीरे सारी ही इसकी लीव्स गिर चुकी है, गल गल के सर्दी से ख़राब हो गई है। और लीव्स इतनी बिग साइज़ की थी, इतना बुशी प्लांट था और बिग साइज़ का प्लांट हो गया था ग्रोथ करके कि मैं उसे इंडोर भी नहीं रख पाई। एक्चुअली इंडोर ज़्यादा स्पेस नहीं रहता है। छोटे छोटे प्लांट तो मैंने काफ़ी सारे सेव किए हैं, कुछ एग्लोनिमा के प्लांट्स हैं, कुछ फिलोडेंड्रोन के प्लांट सेव किए हैं, क्योंकि उनकी लीव्स भी बहुत जल्दी डैमेज हो जाती हैं। और उसी की वजह से देखिए इसकी सारी लीव्स जो है यहाँ से गिर चुकी हैं, पूरा का पूरा प्लांट खाली हो चुका है। ऊपर दो से चार लीव्स है, वो भी शायद धीरे धीरे गिर जाएँ। तो आज मैं इस प्लांट की प्रूनिंग करने जा रही थी। Dieffenbachia अगर इस तरह का कुछ लुक देने लगे ना, देखिए लंबी स्टिक हो जाती है, देखने में अच्छा नहीं लगता, थोड़ा ऑड हो जाता है। तो मैं उसकी प्रूनिंग करने जा रही थी। तो अगर आपका Dieffenbachia का प्लांट कुछ ऐसे लुक में आ गया है तो आप भी उसकी प्रूनिंग कर दीजिए। आप अगर उसकी प्रूनिंग कर देंगे, कटिंग कर देंगे उसको, तो क्या होगा, जो मेन ब्रांच है उसका तो न्यू प्लांट बनके तैयार ही हो जाएगा। उसके छोटे छोटे कटिंग्स भी आप करके लगाते हैं ना मिट्टी में, तो बहुत ईजिली वो प्रोपोगेट हो जाता है। Dieffenbachia को प्रोपोगेट करना बहुत ईजी है, easy togrowplant होता है। बस सही तरीके से करेंगे तभी बेस्ट रिजल्ट मिल पाएगा आप लोगों को। तो कैसे करना है इसका propagation, प्रूनिंग कैसे करनी है, मैं इसकी कटिंग कैसे कर रही हूँ, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में आप लोग देखेंगे। वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को एंड तक देखें तभी सारी जानकारी आपको मिल पाएगी। तो चलिए मैं इसकी कटिंग कर देती हूँ। ये देखिए, ये दस इंच के pot में लगा था और इतनी लंबी स्टेम हो गई थी और थोड़ा सा साइड में ही था। तो अब मैं इसे कट करके यहाँ से इसे यहाँ इसी pot में लगा दूँगी। आप लोग को पता ही है मेरे गार्डन में स्पेस की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, तो मैं इसके अदर pot तैयार नहीं करूँगी। दो pot ऑलरेडी है और एक और दिखाऊँ मैं आपको, यहाँ पर छोटा सा एक और pot है Dieffenbachia का। तो मैं इसकी कटिंग करके आपको इसमें लगा के दिखाती हूँ कि, कि इसे कैसे कट करना और कैसे लगाना है। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, Dieffenbachia के प्लांट में जब लीव्स गिरती है ना, जहाँ जहाँ से लीव्स गिरती है वहाँ से कुछ इस तरह के नोड एरिया बन जाते हैं। हर एक जो रिंग है ना, ये रिंग बोलते हैं इसे, इसे हर एक रिंग पे आपको इस तरह से नोड एरिया दिख जाएगा। तो यहीं से न्यू स्प्राउट निकल जाता है और एक नया प्लांट का रूप ले लेता है। तो इसे कटिंग करना और प्रोपोगेट करना बहुत ईजी होता है।
तो अगर आप नोटिस करेंगे ना तो हर एक ब्रांच में इस तरह से नोड एरिया होते हैं और कभी-कभी इसमें रूट्स भी बनने लगते हैं। देखिए यहाँ से इसमें रूट्स बन रहे हैं, ये भी रूट्स बन गया है। तो इसे कट करके सॉइल में लगाएंगे तो रूट्स ऑलरेडी डेवलप हो चुका है, तुरंत इसमें थोड़े ही टाइम में ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं इसे कट करती हूँ। देखिए फ्रेंड, ये जो प्लांट है काफ़ी थिक है, बहुत मोटी सी ब्रांच है और ये नोड एरिया का ध्यान रख के हमें इसे कट करना है। तो कटर से तो ये कटेगा नहीं, तो मैं इसे नाइफ़ से ही कट करने जा रही हूँ। मैंने नाइफ़ को क्लीन कर लिया है और मैं इसे यहाँ से कट करूँगी। मेरे एक हाथ में कैमरा है तो मैं इसे कट करके आप लोग को दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड, मैंने तीनों ही प्लांट को कट कर दिया। ये गमले का देख सकते हैं आप लोग, ऐसे कट कर दिया है मैंने थोड़ा सा हिस्सा छोड़ के। अब यहीं से देखिए जो स्प्राउट दिख रहा है ना आप लोग को, यहाँ से न्यू न्यू स्प्राउट बन के आ जाएंगे और प्लांट में हो सकता है दो से तीन स्प्राउट बन के आ जाए तो ये प्लांट अपने आप बुशी लुक बना लेगा। देखिए दूसरा वाला, ये पूरा पॉट से बाहर जा रहा था तो मैंने यहाँ से कट कर दिया। यहाँ इस ब्रांच में भी न्यू स्प्राउट बन के आएगा तो बुशी लुक बनाएगा। साथ में जो कटिंग मैंने की है ना उसको मैं यहीं इस पॉट में जो खाली हिस्सा बचा हुआ है उसी में लगा दूँगी, तो आगे ये पॉट पूरी तरह से भर जाएगा और ज़्यादा बुशी लुक बनाएगा, तो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लुक देगा। तो मैं इनको इसमें कट करके लगा के दिखाती हूँ आप लोग को। देखिए इसमें तो ज़्यादा ब्रांच बचा नहीं है तो मैं इसको एज इट इज़ यहाँ लगा दूँगी। अब लगाने का तरीका क्या है, आप चाहें तो इसे rootinghormone लगा के भी सॉइल में लगा सकते हैं, बट मुझे rootinghormone की ज़रूरत नहीं है। ऐसे भी सिंपल सॉइल में लगाते हैं तभी भी इसका रिजल्ट बेस्ट मिलेगा आपको। सिंपल आपको क्या करना है, थोड़ी सी मिट्टी हटा के इसमें इस तरह लगा देंगे तो पॉट फिर से भर भी जाएगा और धीरे-धीरे ये वाला जो कटिंग हुआ है उसमें भी ग्रोथ हो जाएगी, तो अच्छा सा लुक बना लेगा। उसके बाद ये वाला काफ़ी लंबा है तो मैं इसे यहाँ से कट करके दो हिस्से कर दूँगी और ये इन तीनों को मैं इस वाले दस इंच के पॉट में लगा के दिखाती हूँ आप लोगों को। देखिए फ्रेंड, मैंने जो कटिंग की थी dieffenbachia की, उन सभी ब्रांच को मैंने वापस से उसी पॉट में लगा दिया है। इसमें फाइव ब्रांचेज हो गई जबकि दो ब्रांच थी और इसमें एक ब्रांच थी तो उसे कट करके मैंने ऊपर वाला हिस्सा भी इसी में लगा दिया है। बहुत इजी होता है dieffenbachia को प्रोपोगेट करना। तो देखिए इस तरह से आपको करना है, सिंपल सा मेथड है। और अब आपको किस बात का ध्यान रखना है ये भी मैं आपको बता देती हूँ। देखिए जो हिस्सा हम लोग सॉइल में डाल रहे हैं ना, कम से कम दो से तीन इंच का हिस्सा सॉइल में जाना चाहिए और उसमें भी दो तीन स्प्राउट होने चाहिए। स्प्राउट तो हर एक रिंग पे रहते ही हैं, तो अगर सॉइल वाले हिस्से में भी स्प्राउट रहेगा ना तो सॉइल के अंदर से भी न्यू ब्रांच बन के आ जाती है। तो इस तरह से आपको दो से तीन इंच का हिस्सा सॉइल में लगाना है और बाकी हिस्सा ऊपर रखना है। तो थोड़ा टाइम तो लगेगा, डेढ़ से दो महीने लगते हैं, इसमें न्यू स्प्राउट बनेगा और प्लांट थोड़ा सा ग्रोथ कर लेगा। तब मैं आगे इसकी अपडेट भी आप लोग को दिखाऊंगी। अभी मैं प्रूनिंग की ही वीडियो आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, क्योंकि डेढ़ दो महीने में जब इसकी ग्रोथ होगी और मैं आपको दिखाऊंगी तब तक टाइम निकल जाएगा इसकी propagation का। और मुझे लगता है कि हर किसी के गार्डन में जिसने भी प्लांट को आउटसाइड छोड़ा होगा, सारे प्लांट की कंडीशन ऐसी हो ही जाती है। तो अभी मैं ये वीडियो अपलोड कर रही हूँ प्रूनिंग और propagation का, तो आप लोग इस वीडियो को देखकर अपने प्लांट की प्रूनिंग कर सकते हैं और उनकी ब्रांचेस को इस तरह से दोबारा पॉट में लगा के या फिर अलग पॉट में लगा के नया प्लांट तैयार कर सकते हैं। आप मेरे व्यूअर्स हैं, मेरी ही videos देखकर आप gardening करते हैं, इसलिए ये प्रूनिंग और propagation की वीडियो आप लोगों के लिए मैं channel पे अपलोड कर रही हूँ। तो मुझे यकीन है आप ऐसा ज़रूर करेंगे, आप भी अपने प्लांट की propagation करेंगे, उसकी प्रूनिंग करेंगे और अच्छा सा शेप देंगे। तो बस ये थी आज की वीडियो कि dieffenbachia को प्रोपोगेट कैसे करना है, उसकी प्रूनिंग और कटिंग कैसे करनी है और किन बातों का ध्यान रखना है। अब मैं इसमें Waterning कर दूँगी फ्रेंड। किसी भी प्लांट की कटिंग लगाते हैं तो उसमें Waterning करके उसे इनडायरेक्ट ब्राइट Sunlight में रखना है। कटिंग ईजिली ग्रो हो जाती है और उसकी ग्रोथ के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो अच्छे से मैंने सभी ब्रांचेस को प्रेस करके लगा दिया है। अब इसे Waterning कर दूंगी और इनडायरेक्ट ब्राइट Sunlight में रखूँगी। लो लाइट में नहीं रखेंगे आप लोग, अदरवाइज़ इनमें भी वाटर स्टोर रहता है, थोड़ा पल्पी सा ही होता है, तो ये भी गल के ख़राब हो जाएगा। तो लो लाइट में नहीं रखना है, ध्यान से इसे इनडायरेक्ट ब्राइट Sunlight में रखना है। डायरेक्ट धूप ना पड़े लेकिन सूरज की गर्माहट इन ब्रांचेस को मिलती रहेगी तो धीरे धीरे इसमें रूट्स बन जाएंगे और न्यू स्प्राउट बन के एक नए प्लांट का रूप ले लेंगे। तो आपको ऐसे ही करना है। मुझे यकीन है आप लोग को ये तरीका पसंद आएगा। सभी चीज़ें क्लियरिटी से बता दी है। अगर आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों से शेयर कर दीजिए, ताकि वो लोग भी इस वीडियो को देखकर अपने dieffenbachia plant पे काम कर सके। जल्दी किसी नए टॉपिक पे आप लोगों से मुलाकात होगी, तब तक अपना और अपने गार्डन के सभी प्लांट का ख्याल रखिए। Bye friends, happy gardening.